तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आप सब भी को स्टा भारत पर आनी वाले सीडल राधा क्रश्न के नई कास्ट के रियल ने मुरेज के बारे में बतानी वाले हैं जो कि शायद ही आप सब ही जानती होंगे और जानना चौहाती हैं तो हमार वीडियो के साथ हंते तक बने रहीगा तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और सबसे पहले बात कर लेते हैं जो के सीरियल में पारवती जी का करदार निभा रही हैं उनका रियल नेम पयाली मुन्शी है और इनका जन में 30 अगस्त 1991 में हुआ था तो अभी इनके उम्रे 30 साल है और वही जो कि सीरियल में भूली नाथ का करदार निभा रहे ही हैं। रियल नीम कार्ति के मालविय हैं और इनका जन में 3 नॉवंबर 2004 में हुआ था। और वहीं जो कर सीडियल में सत्य भामा का करदार निभा रही है उनका रियल नीम आलिया घोश है और इनका जन में 24 मार्च 1994 में हुआ था तो अभी इनकी उम्र 27 साल है और वहीं जो कर सीडियल में जाम वंती का करदार निभा रही है उनका रियल नीम मनीशा सकसेना है और इनक जन में 12-अप्डे Nov Grad 1993 में हुआ था तो अभी इनके बेर अठाइस साल है और वही जो कर शीडियल में रुक्मनी का कुर्डार नीं भा रही है उनका रीजा निम चलक देश है है और इनके जन वे बीस दिसमबरlett 92 हुँ हुऄ था तो अभी इनके उम्रे 99 साल है और वही जो कर सीऩल में राधा का कometry vue曹ा सिंगnd इंक जन में मुलाद ल्हार वही जैनर ऑफ ही स्याइड और वही जो कसीडियल में बल्राम का करदार निभा रही है उनका रियाल नेम बशंत भठ है और इनका जन में 13 जनवर 1994 में हुआ था तो अभी इनकी उम्रेट 27 साल है और वही जो के जीरियल में निष्ठा का किरदार निभा रही है उनका रियल नीम हर्ष महता है और इनका जन में 17 अगस 1997 में हुआ था तो अभी इनकी उम्रे 24 साल है और वही जो के जीरियल में रेवती का करदार निभा रही है उनका रियल नीम कंच्रन दुबे है और इनका जन में 1996 में हुआ था तो अभी इनके बरे 25 साल है और वही जो के जीरियल में अलमुका का करदार निभा रही है उनका रियल नीम देवेश शर्मा है और इनका जन में 25 फरवर 1997 में हुआ था तो अभी इनके में 24 साल है और वहीं जो के सीरियल में प्रद्यूमन का किरदार निभा रही है उनका रियल नीम कुनाल गोड है और इनका जन में 1990 में हुआ था तो अभी इनके में 22 साल है तो अब आप सभी का क्या कहना है और आपको ये सीरियल कैसा लगता है हम इकमेट बोक्स में ज़रूर बताईएगा साथ अगर आपको हमारे ये वडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थन्यवाद